नमस्कार दोस्तों बोल्जकाइ में आपकर स्वागत हैं हेल्दी रहने के लिए रेगुलर शरीर की साफसफाई करना बेहत ज़रूरी है हम नहाते समय शरीर के सभी हिस्सों को साफ करते हैं लेकिन अक्सर नाभी की सफाई को नजल अंदास कर देते हैं नाभी या बैली बटन शरीर के सबसे important और sensitive parts में से एक हैं। इसलिए समय समय पर नाभी को साफ करना बेहत जरूरी होता है। क्या आप जानते हैं कि नाभी में गंदगी जमा होने की वज़ा से infection का खतरा बढ़ जाता है। दरसल नाभी में पसीना, dust, सावून या पानी जमने की वज़ा से कई तरह के खतरनाक बैक्टिरिया पनपने लगते हैं। रेगुलर सफाई ना रखने से नाभी का रंग भी काला पर सकता है, इतना ही नहीं। नाभी से अजीव सी बदबू भी आने लगती है। वहीं दूसरी और नाभी की सफाई करने से सिर्फ सेहत ही नहीं इसके साथ नाभी की क्लीनिंग सेहत के साथ साथ तवचा के लिए भी बहुत फायदेमंद हैं। नाभी में तेल लगाने से तवचा में नमी बरकरार रहती हैं। इससे तवचा चमकदार और ग्लोइंग बनती है। रेगुलर नाभी की ओईलिंग करने से ड्राइ स्किन की स प्राहत मिल सकती है दरसल नाभी में तेल लगाने से हड़ियां मजबूत होती है से जोडों में दर्थ की समस्या भी काफी हद तक कम हो जाती है इसके लावन नाभी की क्लीनिंग और ओइलिंग करना आखों की सेहत के लिए बेहद लापकारी है नियमेत रूप से नाभी में त सफाई खासता और पर फायदे मंद है रेगुलर बैली बटन में तेल लगाने से महिलाओं की रीप्रेडक्टिव हेल्थ बहतर होती है इससे पीरियेट्स और प्रिजिनन्स से जुड़ी समस्याएं भी कम होने लगती है नाभी की सफाई कैसे करना ही ये भी जान लीजिए नाभी को साफ करने के लिए आप गुनगुने पानी और नमक का इस्तेमाल कर सकते हैं नमक में एंटी माइक्रोबियल और एंटी इंफ्लमेंटरी गुण पाये जाते हैं जो बैक्टिरिया से लड़ने में मदद करते हैं इसके लिए पानी को गुनगुना करके इसमें अची तरह से साफ कर लें इसके बाद नाभी पर सरसो का तेल या कोई भी ओईल लगा सकते हैं फिलाल इस वीडियो में तो नहीं अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक करें शेयर करें और चानल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूलें